हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NOLEDGE...TOP channel में। फ्रेंड्स, फूड कॉरपोरेशन की तरफ से एक न्यू वैकेंसी निकली हुई है ऑफ इंडिया की तरफ से, जिसमें दोस्तों engineer, junior engineer, civil engineer, electrical, mechanical, stenographer की वेरियस पोस्टें निकली हुई है। चलिए फ्रेंड्स, इस, इस वीडियो में बात करते हैं कि कैसे कैसे आप अप्लाई करेंगे, कब तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसकी अप्लाई डेट क्या है। सबसे पहले फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे आपकी इंपॉर्टेंट डेट, यानी आप फॉर्म कब से भर सकते हैं। तो फॉर्म फिलअप जो डेट आपका रहने वाला है वो रहने वाला आपका छः सितंबर। छः सितंबर से आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे याद रखिएगा पाँच अक्टूबर तक आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पाँच अक्टूबर, अक्टूबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बात करें आपका एग्ज़ाम, तो अच्छी खबर आपके लिए ये है कि आपका एग्ज़ाम डेट भी इन्होंने दे दिया है, जो कि 2023 जनवरी में कंडक्ट करवाया जाएगा। अब आगे बात करें फीस की, तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये यहाँ पे फीस रखी गई है। और यहाँ पे एस सी एस टी और सभी प्रकार के कैंडिडेट्स के लिए, मेल फीमेल के लिए यहाँ पे को, कोई भी फीस नहीं है। सिर्फ जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये फीस रखी गई है। अब मैं बात करूँ यहाँ पे एज लिमिट की। एज लिमिट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। एज लिमिट पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले इसमें मिनिमम जो एज आपकी रहने वाली है वो एटीन ईयर रहने वाली है और मैक्सिमम जो आपकी एज रहने वाली है ये अट्ठाईस वर्ष यानी ट्वेंटी एट ईयर रहने वाली है। बाकी मैक्सिमम एज आपकी एक किसी पोस्ट के लिए ट्वेंटी सेवन भी है, वो पोस्ट वाइज है, लेकिन आप यही मान के चलिए एटीन से ट्वेंटी एट। बाकी दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा, वो एफसीआई की तरफ से देखने को रूल जो उनके रूल्स होंगे उस हिसाब से दिया जाएगा। इस पोस्ट की बात कर लेते हैं। पोस्ट काफ़ी ज़्यादा निकली हुई है, पाँच हज़ार तैंतालीस पोस्ट दोस्तों यहाँ पे निकली हुई है। तो पाँच हज़ार तैंतालीस पोस्ट अच्छी खासी पोस्टें यहाँ पे निकली है, जिसमें मैं पोस्ट आपको बता देता हूँ। जूनियर सिविल इंजीनियर की है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की है, स्टेनोग्राफर की है, असिस्टेंट जनरल, ये सब पोस्टें निकली हुई है। अब मेन बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप यही मान के चलिए कि सबसे पहले तो आप बैचलर होने चाहिए, यानी आप दोस्तों आपकी ग्रेजुएशन तो होनी ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, बाकी यहाँ पे आपका ट्रेड के हिसाब से आपके जो है सर्टिफिकेट मांगे गए हैं। जैसे जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए देखिए डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग आपके पास ये होनी चाहिए, बाकी डिप्लोमा आपके पास होने चाहिए एक ईयर का एक्सपीरियंस का, ये सब मांगा गया है। जैसे डिग्री इन, बाकी जूनियर इलेक्ट्रिकल के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग एक ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस, ये सब वगैरह यहाँ पे मांगा गया है। जैसे स्टेनोग्राफर के लिए बैचलर डिग्री आपके पास किसी भी स्ट्रीम से है और ये सब इंग्लिश टाइपिंग आपके पास होनी चाहिए। तो इस तरीके से काफ़ी अच्छी पोस्ट है यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स निकली हुई है। और मैं आपको इसका नोटिफिकेशन भी बता देता हूँ। फ्रेंड्स ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन, देख सकते हैं आप। तो इसमें सारी कुछ जानकारी आपको दी गई है। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं इसी वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।